Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में Kalanchoe plant की, जो कि एक winter flowering plant है, उसकी कटिंग लगाना शेयर करूंगा। तो ये वाला जो प्लांट आप देख रहे हो ये मेरे पास वेरीगेटेड Kalanchoe है। ऐसे ही सेम देसी वाला भी होता है, फूल इनके सेम आते हैं लेकिन इसके पत्तों में वेरीगेशन होता है। इसका मेरे पास काफ़ी बड़ा प्लांट हो चुका था लेकिन गर्मी के कारण वो ख़राब हो गया, तो उसकी मैं दो कटिंग्स बचा पाया, एक मैंने कहीं और लगाई है। और ये वाली कटिंग काफ़ी हेल्दी है, पत्ते काफ़ी बड़े बड़े हो रहे हैं लेकिन सिंगल है, तो इसकी मैं कटिंग लूँगा। आ, काटने का मन तो नहीं करता है क्योंकि पत्ते काफ़ी बड़े हैं, देखने में काफ़ी सुंदर है। एक ही कटिंग है लेकिन आ, कटिंग लगाना भी ज़रूरी है, प्लांट भी मल्टीप्लाई होगा एंड जहाँ से हम इसे कट करेंगे वहीं से फिर दो से तीन ब्रांचेस और निकलेंगी, तो प्लांट हमारा बुशी भी होगा। और दूसरा ये है हाइब्रिड Kalanchoe, तो ये रेड कलर वाला है। ये मुझे ऐसे लास्ट विंटर्स में प्लांट ही मिला था पूरा। और ये वाला जो Kalanchoe है ये ऑरेंज कलर का है, इसकी भी मुझे कटिंग्स मिली थी, तो इसकी एक कटिंग मैंने इसमें लगा दी है, ये वाली पिंक कलर की, ये भी लग चुकी है, कुछ टाइम पहले लगाई थी। एंड जो ये दूसरा प्लांट देख रहे हो आप, ये ऑरेंज वाला है। इसकी काफ़ी थे प्लांट्स लेकिन सारे ख़त्म हो गए गर्मी में, तो ये बचा है। तो ये एक ही सिंगल प्लांट है, तो इसकी भी मैं नीचे से छोटी छोटी कटिंग्स लूँगा क्योंकि इसकी छोटी कटिंग्स भी लग जाती हैं। तो ये मैं लगाने वाला हूँ। देसी वाला Kalanchoe भी है लेकिन उसकी कटिंग मैंने नहीं लगानी है, वो मेरे पास काफ़ी ज़्यादा है, ये थोड़े कम है, तो इन्हें मैं मल्टीप्लाई करने जा रहा हूँ। तो ये बड़ा सा मेरे पास मिट्टी का एक दिया है, तो इसमें मैं लगाऊंगा इनकी छोटी छोटी कटिंग्स। तो इसमें मेरे पहले सकुलेंट्स ही लगे हुए थे, तो मिट्टी जो है वो सैंडी है, थोड़ी सॉइल हमारी भुरभुरी सी मिट्टी है, तो वही मैंने गुड़ाई कर दी है, तो इसी में मैं कटिंग्स लगा दूंगा। और ऐसी जो सैंडी सॉइल होता है ना, उसमें सकुलेंट की, और ये Kalanchoe भी सकुलेंट नेचर का ही है, तो इनकी कटिंग्स काफ़ी अच्छी ग्रो होती हैं। आप डायरेक्ट इन्हें सैंड में भी लगा सकते हैं। तो अब मैं इनकी कटिंग्स ले लेता हूँ। वैसे तो इनकी छोटी छोटी कटिंग्स भी लग जाती हैं, चार पांच पत्तों वाली। आ, तो इसमें से मैं ले रहा हूँ देख के कि थोड़ा प्लांट भी बुशी ही रहे, क्योंकि ये प्लांट थोड़ा बुशी है, बड़ा है, तो ज़्यादा मैं बीच में से इसे नहीं निकालना चाहता हूँ। तो देखता हूँ साइड साइड से इसकी कटिंग्स मैं ले रहा हूँ।
और अभी मौसम भी बहुत अच्छा है। वैसे तो इसकी जो कटिंग्स हैं हम बरसात में या अगस्त सितंबर में लगा सकते हैं, लेकिन अभी भी लगा सकते हैं। वैसे मैंने देखा है इसकी छोटी छोटी कटिंग्स भी अगर हम लगा लेते हैं ना तो उनमें भी फूल आ जाते हैं। लास्ट ईयर मुझे मिली थी तो उनमें भी फूल आ ही गए थे। और अगर फूल नहीं भी आएंगे फिर भी ठीक है, प्लांट तो एटलीस्ट हमारा जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा ना। तो ये भी मैंने कट कर ही दिया, मेरा मन बिल्कुल नहीं कर रहा था क्योंकि इसके पत्ते ना बहुत हेल्दी हैं, बहुत बड़े बड़े हो रहे हैं। लेकिन ठीक है, अब थोड़े ही दिनों में इसमें जो है मल्टीपल ब्रांचेस निकल आएंगी तो प्लांट हमारा और भी ज़्यादा बुशी होगा, देखने में सुंदर लगेगा। तो इसकी भी कटिंग ले लिया और अब फिर मैं ऑरेंज वाला जो Kalanchoe है इसकी कटिंग लूँगा। तो इसका कोई मतलब कि ज़्यादा ब्रांचेस बड़ी नहीं है तो इसकी मुझे नीचे से ऐसी कट करनी पड़ेगी, यहीं से। छोटी छोटी हैं लेकिन ये लग जाएंगी क्योंकि पहले भी मुझे ऐसे ही इनकी छोटी छोटी कटिंग्स मिली थी तो सारी लग गई थी सर्दियों में। तो कुछ ये कटिंग्स मैंने ले ली हैं। बस इनमें यही देखना है कि थोड़े से नीचे से आप ना इसकी एक नोड एरिया से इसके जो पत्ते हैं वो हटा दें ताकि इसमें रूटिंग अच्छे से हो पाए, ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो और लीव्स मिट्टी में जाके गलें भी ना। तो ऐसे सिंपली हम इन्हें मिट्टी में लगाते रहेंगे। मिट्टी में आप हॉल्स करके भी लगा सकते हो, लेकिन ये मेरी मिट्टी थोड़ी मॉइस्ट है तो ऐसे मैं इन्हें ऐसे ही मिट्टी में इंसर्ट करता रहूँगा। तो देखिए सेंटर में मैंने ये वेरीगेटेड वाला लगा दिया है और आसपास मैंने जो है ये सारे हाइब्रिड वाले Kalanchoe लगा देने हैं। तो सर्दियों का बहुत ही ये खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। और अगर आप इसे कटिंग से अभी लगाओगे ना तो मैंने देखा है लास्ट ईयर इसमें बर्ड्स तो बन जाती हैं दिसंबर जनवरी तक, लेकिन ज़्यादा प्लांट बड़े नहीं हो पाते हैं, कटिंग्स में ही बर्ड्स बन जाती हैं छोटी छोटी। तो मार्च अप्रैल तक ये फिर खिले रहते हैं क्योंकि इनका फूलों का जो टाइम होता है बने रहने का प्लांट का वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है, काफ़ी लंबे टाइम तक प्लांट पे ये बने रहते हैं और एक बार खिल जाते हैं गुच्छों में तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। धूप में इनके फूल बहुत चमकते हैं। तो अगर हम बात करें वाटरिंग की तो सकुलेंट नेचर का प्लांट है तो एकदम पूरा भर भर के पानी ना दें, सिंपली आप इसमें स्प्रे करें। स्प्रे चाहे आप डेली करते रहें क्योंकि मिट्टी अगर स्प्रे करोगे तो मिट्टी आपको सूखी हुई दिखाई देगी।
स्प्रे आप डेली कर सकते हो, लेकिन एकदम नीचे तक पानी मतलब कि पूरा भर के पॉट में पानी ना डालें, हल्की हल्की स्प्रे करें तो सही रहेगा। और सेमी शेड में रखें क्योंकि थोड़ा मौसम भी ठंडा होने लगा है एंड सूरज की किरणें भी ज़रूरी पड़नी चाहिए इसमें, हल्की हल्की मॉर्निंग की, तो सही रहेगा। और अगर आपको दिखता है डेली की मिट्टी सूख रही है तो ऊपर से ऐसे स्प्रे करते रहें तो रूटिंग आपकी आसानी से हो जाएगी एंड प्लांट आपका गलेगा भी नहीं। पानी हम ढेर सारा दे देते हैं ना, तो फिर उससे रूट्स जो होती हैं, स्टेम जो होती हैं वो गलने लग जाती हैं। तो अभी भी टाइम है, आप लगा सकते हो इनकी कटिंग, कभी भी लगा सकते हो, लेकिन अगर फूल लेने हैं तो अभी भी टाइम है, आप अक्टूबर एंड तक इनकी, नवंबर स्टार्टिंग तक आप इस इनकी कटिंग्स लगा सकते हो। तो आपको कटिंग्स में भी जो है छोटी छोटी बर्ड्स फूल देखने को मिल जाएंगे, और नहीं भी मिलेंगे तो प्लांट आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आप अगर कटिंग लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं आराम से इस टाइम पे भी। और बाकी तेज़ जब ठंड होती है, फॉग पड़ता है लास्ट दिसंबर में, जनवरी में, तब थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अभी परफेक्ट टाइम है। इवन पूरे नवंबर भी आप इनकी कटिंग्स लगा सकते हो। कहीं से मिलता है तो आप ज़रूर इसे इसकी कटिंग लेके आराम से अपने गार्डन में लगा सकते हैं। सर्दियों में आपको ये गुच्छों में फूल देगा, बहुत ही प्यारे इसके फूल आते हैं। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening.